हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं एनोमलस प्रॉपर्टीज़ ऑफ nitrogen. तो एनोमलस प्रॉपर्टीज़ का मतलब है जो ऐसी प्रॉपर्टीज़ जो सिर्फ नाइ-, nitrogen में हमें दिखाई देती है, सबसे ज़्यादा स्पेशल है उसके ग्रुप में, ठीक है। तो उनमें से सबसे पहली प्रॉपर्टी हमारे पास है p pi p pi multiple bond. अब हमारे पास p pi p pi multiple bond के साथ साथ हमारे पास आती है d pi p pi multiple bonds भी आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो p pi p pi multiple bond है इसका क्या मतलब है? P pi p pi multiple bond का यहाँ पर मतलब है जब पी एक पी ऑर्बिटल दूसरे पी ऑर्बिटल के साथ पाई बॉन्ड बनाएगा। पाई बॉन्ड कब बनता है? जब डबल बॉन्ड बनता है, है ना, एक, अ, डबल बॉन्ड में एक सिंगल बॉन्ड होता है, दूसरा क्या होता है, पाई बॉन्ड होता है, है ना। अगर ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उसमें भी क्या होता है, पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है। तो पाई बॉन्ड आपके पास यहाँ पर बनेगा जब दो पी ऑर्बिटल्स आपस में बॉन्ड बनाएंगे, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, p pi p pi multiple bond. अब इसमें एक स्पेशल क्वेश्चन आता है जो सिर्फ nitrogen के लिए है, क्योंकि ये उसकी एनोमलस प्रॉपर्टी है। तो देखते हैं उस क्वेश्चन को। Why nitrogen shows maximum tendency to form p pi p pi multiple bond in its group. तो सबसे ज़्यादा जो टेंडेंसी है p pi p pi bond बनाने के लिए वो सबसे ज़्यादा हमारे पास nitrogen में है। तो ऐसा क्यों है, ठीक है। तो इसका रीज़न बहुत सिंपल है। देखिए, अगर हम बात करें, अ, बॉन्ड की, पी ऑर्बिटल के बॉन्ड की, तो सबसे जो, जो छोटा होगा, सबसे छोटा जिसका साइज़ होगा, तो उसकी बॉन्डिंग भी उतनी स्ट्रांग होगी। अगर हम अपने, अ, पूरे ग्रुप में देखें तो सबसे छोटा जो आता है ऑर्बिट टू पी आता है, वो भी किस में आता है, nitrogen में आता है, ठीक है। तो जब nitrogen के दो आपके पास nitrogen अगर हैं तो आपस में जब वो कंबाइन करते हैं तो उनकी जो बॉन्डिंग होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है उसके छोटे साइज़ के वजह से, ठीक है। तो ये बात जो है इसीलिए जो होता है ये p pi p pi multiple bond बना पाता है अपने ग्रुप में सबसे ज़्यादा अच्छी तरह से, क्योंकि बाकियों में क्या होगा, जो साइज़ होगा वो थोड़ा बढ़ जाएगा, बनेगा उनमें भी मगर साइज़ जो है थोड़ा बढ़ जाएगा। और इसीलिए यहाँ पर क्या होगा, स्पेशली जो है nitrogen के लिए बोला गया है कि वो सबसे ज़्यादा p pi p pi multiple bond बनाता है। तो ये हम रीज़न लिखेंगे इसका, this is because due to presence of small size of two p orbital in nitrogen. तो सबसे छोटा साइज़ होने की वजह से nitrogen में टू पी ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो आराम से बॉन्ड बना पाते हैं p pi p pi multiple bond. तो एक और क्वेश्चन है हमारे पास, nitrogen इज डायटोमिक यानी कि एन टू फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, while phosphorus is tetraatomic why. Phosphorus पे आपने सुना होगा पी फोर फॉर्म में ये एग्जिस्ट करता है और nitrogen जो होता है एन टू के फॉर्म में, डायटोमिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो ऐसा क्यों है? तो ये इसका जो रीज़न है ये बहुत ज़्यादा सिंपल है।
जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो nitrogen होता है वो क्या करता है, अपने nitrogen के मॉलिक्यूल के साथ मिल करके क्या बनाता है, p pi p pi multiple bond बनाता है। दोनों two P two P orbitals जो होते हैं आपस में कंबाइन करते हैं और ये क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड बनाते हैं। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें nitrogen की, तो nitrogen के पास पूरे पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनमें से ये तीन जो होते हैं आउटर मोस्ट में होते हैं, ये रहे आउटर मोस्ट जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, दो जो होते हैं लोन पेयर्स होते हैं, है ना। और यहाँ पर अगर मैं nitrogen के दिखाऊँ, ये रहे यहाँ पे, और ये तीन बॉन्ड बनाएँगे, इसका मतलब एक nitrogen दूसरे nitrogen के साथ तीन बॉन्ड बनाएगा, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड बनाएगा। और यहाँ पर क्या होगा, ट्रिपल बॉन्ड आने की वजह से पाई और पी पी जो है आपके पास ऑर्बिटल आपस में जब बॉन्ड बना रहे हैं और इसके साथ क्या हो रहा है, यहाँ पर पाई बॉन्ड भी आ रहा है, इस वजह से यहाँ पे क्या बन रहा है, p pi p pi multiple bond बन रहा है, जो कि फॉस्फोरस में नहीं बनता है, ठीक है। तो फॉस्फोरस में नहीं बनता है, इस वजह से nitrogen जो होता है हमेशा इसी फॉर्म में ज़्यादा स्टेबल होता है। एन के एन जो होता है nitrogen जो है स्टेबल फॉर्म जो होती है उसकी वो होती है ट्रिपल बॉन्ड बना के, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड हम जानते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि जितना छोटा बॉन्ड होता है उतना ज़्यादा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी, ठीक है। तो फॉस्फोरस का जो है टेट्राटॉमिक होता है, क्योंकि वो p pi p pi multiple bond नहीं बना सकता है, इस वजह से। Nitrogen is gas while phosphorus is solid at room temperature. तो ये सब जो है ना क्वेश्चन, ये सब रिलेट करते हैं p pi p pi multiple bond को। देखिए nitrogen जो है गैसियस फॉर्म में होती है अगर हम देखें रूम टेम्परेचर में, और जो फॉस्फोरस होता है वो एक सॉलिड फॉर्म में होता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो यहाँ पर देखिए जो nitrogen होती है, nitrogen गैस जो होती है, जैसा आपने अभी स्ट्रक्चर बनाया था, यहाँ पर nitrogen जो होती है अपने एन के साथ कंबाइन करती है और एन टू गैस बनाती है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बोला सबसे स्टेबल फॉर्म जो है nitrogen का वो है एन टू में, यानी कि जब वो गैसियस फॉर्म में होती है तो एन टू फॉर्म में होती है, तब वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है। और वो उस टाइम पे कौन सी स्टेट पे होती है, वो होती है गैसियस स्टेट पे। जब वो स्टेबल होगी तो वो चाहेगी ना उसी स्टेट में रहेगी वो, ओके। तो अगर हम बात करें फॉस्फोरस की, तो फॉस्फोरस की स्टेबल स्टेट जो होती है वो होती है पी फोर, ठीक है। तो पी फोर इसकी जो स्टेबल स्टेट होती है वो सिर्फ पी फोर में देखी जाती है, और उसका स्ट्रक्चर होता है कुछ ऐसे होता है, ये रहा पी, ये रहा पी, ये रहा पी, ये क्या करता है तीन बॉन्ड बनाता है इस तरह से, एक तो इससे इसके साथ बना लिया, एक यहाँ बनाएगा और एक यहाँ बनाएगा, दो इसने ऑलरेडी बना ली है, एक यहाँ बनाता है, एक काइट शेप का स्ट्रक्चर ये बना लेता है फॉस्फोरस, और ये इसकी स्टेबल फॉर्म होती है पी फोर में। तो ये अपनी सॉलिड स्टेट में होता है जब ये पी फोर के फॉर्म में होता है, ठीक है। इसीलिए हम बोल रहे हैं फॉस्फोरस जो होता है सॉलिड स्टेट में होता है रूम टेम्परेचर में, क्योंकि वो पी फोर स्ट्रक्चर बनाता है, और जो nitrogen होती है क्योंकि वो एन टू के फॉर्म में रहती है p pi p pi bond की वजह से, और वो रहती है गैस फॉर्म में, ठीक है। यही बात है जो आपको याद रखनी है।
और यहाँ पर इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखनी है, जो nitrogen के, जो nitrogen है आपके पास, nitrogen nitrogen के बीच में जो फोर्सेस डेवलप होती है जब p pi p pi bond बनता है वो होता है वीक वैन डर वाल फोर्स। जब आप वीक वैन डर वाल फोर्सेस की बात करते हैं तो हम ज़्यादातर गैसेस की ही बात कर रहे होते हैं। तब जो गैसेस होते हैं उनके बीच में ज़्यादातर वीक वैन डर वाल फोर्सेस होते हैं, उतने मतलब उतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं। ओके, तो ये जो है दो पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो है p pi p pi bond, multiple bond, और दूसरा है वैन डर वाल फोर्सेस, वो भी कैसे हैं, वीक वैन डर वाल फोर्सेज है उनके बीच में। तो इसका आंसर है this is due to presence of p pi p pi multiple bonding in nitrogen due to which it experiences weaker van der Waals forces than phosphorus. ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो मैंने आपको बोला d pi p pi multiple bond, जिस तरह से पी ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल अपने आपस में मिलकर के पाई बॉन्ड बनाते हैं, उसी तरह अगर हम बोले एक डी ऑर्बिटल दूसरे पी ऑर्बिटल के साथ क्या बनाए, पाई बॉन्ड बनाए, तो उसे हम कहेंगे d pi p pi multiple bond. Okay, तो यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, amongst group 15 elements only nitrogen can not form d pi p pi multiple bond, why. ठीक है, तो यहाँ पर इसमें स्पेशल इसलिए है क्योंकि यही है जो nitrogen ही है जो d pi p pi bond नहीं बना सकता है, और बाकी जो हैं nitrogen को छोड़ के सबके सब बना सकते हैं d pi p pi multiple bond. तो इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न बहुत ज़्यादा सिंपल है। मैंने आपको बताया था nitrogen का शुरू में अगर आपने वीडियो देखा होगा तो हमने किया था कि nitrogen जो होता है two S two, two P, two P इसके पास थ्री रहता है, आउटर मोस्ट की बात कर रही हूँ मैं, तो इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं होता है आउटर मोस्ट में। ठीक है, डी ऑर्बिटल नहीं होता है, वैसे तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। ठीक है, और इसके पास डी ऑर्बिटल ना होने की वजह से ये कभी किसी के साथ D, d pi p pi bond बना सकेगा? नहीं बना सकेगा। तो यहाँ पे सिंपल सा इसका रीज़न है due to absence of d orbital in nitrogen. Nitrogen में डी ऑर्बिटल होता ही नहीं है, इस वजह से यहाँ पर क्या होता है, d, d pi p pi bond नहीं बन पाता है। अब हमारे पास एक और क्वेश्चन है, R three P double bond O exist while R three N double bond O does not. तो यहाँ पर हमें ये समझने के लिए सबसे पहले इनके हमेशा स्ट्रक्चर बना लेनी चाहिए। तो अगर हम R three P double bond O का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो पी जो होगा यहाँ पर कैसे बॉन्ड बनाएगा, इसके पास आउटर मोस्ट में होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन्स, तो पांच में से ये बनाएगा तीन आर के साथ बॉन्ड बनाएगा और बचे हुए जो दो होंगे वो बनाएगा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ, है ना। अब यहाँ पे बात करेंगे R three N double bond O की, तो एन जो है सेंट्रल एटम है, यहाँ पे तीन जो होंगे अल्काइल ग्रुप अटैच होंगे और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ होगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे बॉन्ड्स की, तो ये देखिए ये सिग्मा बॉन्ड्स हैं, सबके सब सिग्मा हैं, है ना।
यहाँ पर क्या होगा, एक सिग्मा होगा और एक पाई होगा। ओके, एक कोई भी अगर आप मान लें तो सिग्मा और एक पाई होगा। ओके, तो अब यहाँ पे ऑक्सीजन में देखें तो ऑक्सीजन के पास क्या डी ऑर्बिटल होता है? नहीं होता है। इसके आउटर मोस्ट जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो पी ऑर्बिटल में होते हैं। तो ये जो होगा पी ऑर्बिटल जो होगा इसका रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा होगा। ये देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉस्फोरस जो है, फॉस्फोरस में three S two, three P three, इसके बाद थ्री डी ऑर्बिट भी होगा, मगर वो क्या होगा, खाली होगा, बट होगा ज़रूर। मगर हम जब करेंगे किसी के साथ बॉन्डिंग करते हैं तो हमेशा क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर होते हैं, और अनपेयर होने के बाद जैसे ये थ्री एस है तो थ्री एस के इलेक्ट्रॉन जो होंगे अनपेयर होके कहाँ आएंगे, डी ऑर्बिटल में आएंगे जो कि वैकेंट है, और उसके बाद यहाँ पे क्या होगी, बॉन्डिंग हो सकती है। तो डी ऑर्बिटल जो है एग्जिस्ट करता है जब अगर हम बॉन्ड मेकिंग कर रहे हैं तब, ठीक है। तो यहाँ ध्यान से देखिए जो पी ऑर्बिटल है यहाँ पे हमारे पास, जो पी है हमारे पास फॉस्फोरस, पी में कौन सा ऑर्बिटल आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पर हमारे पास मिल जाता है हमें डी ऑर्बिटल, क्योंकि हम जब भी करते हैं किसी के साथ बॉन्डिंग करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, हमें हमारे पास डी ऑर्बिटल वैकेंट होना चाहिए, तभी जो है बॉन्डिंग हो पाती है। फिर उसी तरह हम ऑक्सीजन के पास जाएँ तो ऑक्सीजन में देखिए हमारे पास पी है, ठीक है, जो इसके पास इलेक्ट्रॉन जो होंगे पी में जो होंगे, और अगर हम यहाँ जाए तो यहाँ पे भी पी होगा, बट क्या nitrogen के पास डी ऑर्बिटल है? नहीं है, क्योंकि nitrogen के केस में जो टू डी है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है, टू डी होता ही नहीं है, थ्री डी से स्टार्ट होता है जो डी ऑर्बिटल है। तो यहाँ पर जो है डी ऑर्बिटल नहीं है, इसीलिए ये वाला जो है एग्जिस्ट नहीं करता है और ये वाला एग्जिस्ट करता है, क्योंकि यहाँ पे d pi p pi multiple bonding हो रही है, आपको दिखाई दे रहा होगा ये डी ऑर्बिटल है और ये पी ऑर्बिटल है, और आपस में ये क्या बना रहे हैं, पाई बॉन्ड बना रहे हैं, इसीलिए हम d pi p pi multiple bond ये आराम से बना सकते हैं। तो यही रीज़न है, this is due to presence of vacant d orbital in phosphorus, due to which it can form d pi p pi multiple bond, while nitrogen cannot do so as it does not have vacant d orbital in its outermost shell. Okay? अब हम देखेंगे इसकी सबसे थर्ड प्रॉपर्टी है ये catenation, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। catenation क्या होता है, देखिए आपने सुना होगा कि टेंडेंसी किसी भी एलिमेंट की ताकि वो बॉन्ड किसके साथ बना सके, खुद के साथ बना सके। आपने ये जो सुना होगा कार्बन के केस में बहुत ज़्यादा सुना होगा catenation की प्रॉपर्टी कार्बन की बहुत ज़्यादा दिखाई जाती है कि बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, स्टेबल होती है, इसीलिए हम डायमंड जैसे, ग्रेफाइट जैसे स्टेबल फॉर्म्स हम देख सकते हैं, है ना। तो वो सब किसके वजह से हैं, वो सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी जिसे हम catenation भी कह सकते हैं, उसके वजह से है, ठीक है। तो it is the tendency of an element to form bond with itself, उसे हम क्या कहते हैं, catenation कहते हैं। अब यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात आती है, वो क्या है, देखिए नोट करके इसे आप लिख भी सकते हैं कि जितनी ज़्यादा catenation होगा किसी का भी, यानी कि बॉन्ड बनाने की, खुद से बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी होगी, यानी कि खुद से वो अच्छा बॉन्ड बना सकता है, यानी कि catenation है, अगर वो catenation कर सकता है तो वो उसका जो खुद के साथ बॉन्ड होगा तो वो उसकी उसकी एनर्जी कितनी होगी, उसे तोड़ने में एनर्जी कितनी लगेगी, उतनी ज़्यादा लगेगी, यानी कि M dash M bond dissociation energy कितनी लगेगी, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी यानी किसी भी बॉन्ड को तोड़ने में जितनी भी एनर्जी लगेगी उसे हम क्या कहेंगे, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, या फिर हम इसे इसमें भी कहते हैं कि बॉन्ड को बनाने में, क्योंकि बनाने में और तोड़ने में सेम एनर्जी लगेगी। ओके, तो catenation जो होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उस, उस मेटल की या फिर जो भी एलिमेंट एलिमेंट के आपस में बॉन्डिंग है, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी या एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। तो catenation यहाँ पे क्या बता रहा है, ये बता रहा है सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टीज, या फिर आप कह सकते हैं अपने साथ बॉन्ड बनाने को, उसे हम क्या कहते हैं, catenation. और जितना ज़्यादा catenation उतनी ज़्यादा जो होगा एलिमेंट एलिमेंट में बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी होगी। अब एक क्वेश्चन आता है इसी में catenation में, why phosphorus shows greater tendency for catenation than nitrogen. तो जो फॉस्फोरस है वो ज़्यादा दिखाता है catenation. अगर हम बात करें nitrogen से कंपेयर करें तो कंपैरिजन में nitrogen से ज़्यादा catenation जो होता है फॉस्फोरस दिखाता है, जबकि हमने बोला कि nitrogen जो होता है खुद के साथ बहुत अच्छा बॉन्ड बना लेता है क्योंकि उसके पास छोटा साइज़ का पी ऑर्बिटल रहता है, तो अच्छी इसके पास लिंकेज रह जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, हम बोल रहे हैं यहाँ पे फॉस्फोरस जो होता है अपने ही साथ बॉन्ड बना रहा है, यहाँ इस चीज़ की बात कर रहे हैं हम। तो nitrogen, जो nitrogen है वो सिर्फ दो ही बॉन्ड बना सकता है, मगर जो फॉस्फोरस है वो बहुत ज़्यादा बॉन्ड बना सकता है, है ना। इसीलिए यहाँ पर जो है फॉस्फोरस, क्योंकि फॉस्फोरस आपने, मैंने आपको बताया था इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, ये अपने साथ पूरे तीन तीन बॉन्ड बना सकता है, इस तरह से इसकी लिंकिंग प्रॉपर्टी है, तो ये अपने साथ सारे बॉन्ड बना सकता है, तो ये भी एक स्टेबल मॉलिक्यूल है। तो उसके पास ज़्यादा टेंडेंसी है catenation की, तो इसका क्या मतलब हो सकता है, इसका ये मतलब हो सकता है कि जो भी इसके पास मेटल मेटल या फिर जो भी आपके पास एलिमेंट एलिमेंट के बीच में बॉन्डिंग है, या फिर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी आप कह रहे हैं मेटल मेटल की जो भी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी है वो ज़्यादा है, इस वजह से उसका जो catenation है कंपैरेटिवली nitrogen से ज़्यादा है। सो सिंपल सा आप रीज़न लिख देंगे, क्योंकि हमने अभी भी पढ़ा नोट करके, catenation is directly proportional to the M M bond dissociation enthalpy. This is due to greater M M bond dissociation enthalpy of phosphorus than nitrogen. तो अब हमारे पास एक नेक्स्ट एनोमलस प्रॉपर्टी आती है nitrogen की, जो है reactivity. अब देखेंगे हम reactivity भी जो है सबसे अलग होती है nitrogen के केस में। क्वेश्चन आता है जिससे आपको पता चल जाएगा reactivity के बारे में, why nitrogen is chemically inert at room temperature. तो nitrogen जो है केमिकली इनर्ट क्यों है रूम टेम्परेचर में? देखिए इनर्ट होने का मतलब है बहुत ज़्यादा क्या है, ये स्टेबल है, इसके इलेक्ट्रॉन्स पूरे फुलफिल हैं। तो ये हम किस स्टेज की बात कर रहे हैं, जब ये अपनी गैशियस फॉर्म में होता है, एन टू के फॉर्म में, रूम टेम्परेचर का है तो उनके एन टू के फॉर्म में होगा। तो हम जानते हैं जब ये एन टू के फॉर्म में होता है तो ये कैसा बॉन्ड बनाता है, यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड बनाता है एन के साथ, है ना, और जो कि बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है।
तो इसके बाद जो होता है nitrogen nitrogen के बीच में एटेड इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं कंप्लीट हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम इसे क्या बोल रहे हैं, इनर्ट बोल रहे हैं रूम टेम्परेचर में, ठीक है। तो ये हुआ किसके वजह से, ये ट्रिपल बॉन्ड की वजह से हुआ है, जो कि ये एग्जिस्ट करता है एक nitrogen और दूसरे nitrogen के बीच में। तो सिंपल सी बात है, अगर तीन नाइट्रो, तीन तीन इसके पास ट्रिपल बॉन्ड होंगे तो उसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी कितनी ज़्यादा होगी, यानी कि हमें कितना ज़्यादा इसमें, अ, हमें इसमें एंथैल्पी प्रोवाइड करनी पड़ेगी उसके बॉन्ड को तोड़ने के लिए, है ना। तो इसी को हम क्या बोलेंगे यहाँ पर कि उसकी जो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी है वो बहुत ज़्यादा है। क्यों है वो ज़्यादा? क्योंकि उसके पास ट्रिपल बॉन्ड है, इस वजह से। This is due to the presence of triple bond between two nitrogen atom, due to which its bond dissociation enthalpy is very high. और जिसकी bond dissociation enthalpy high है इसका मतलब वो इनर्ट है, है ना, क्योंकि इनर्ट जो है हमारे पास, इनर्ट गैसेस जो है हमारे पास, उन सब का अगर आप देखेंगे तो वो सबकी सबकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी ज़्यादा होती है, क्योंकि वो अपनी स्टेबल फॉर्म में है, और जो स्टेबल होता है उनको तोड़ना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा, आज हमने सबसे पहले पढ़ा p pi p pi multiple bond, फिर हमने देखा था d pi p pi multiple bond, उसके बाद हमने नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखी थी एनोमलस में catenation, ठीक है, और उसके बाद हमने देखा reactivity. तो reactivity में भी यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चारों जो प्रॉपर्टी है इन सभी में जो है nitrogen बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, इसीलिए हम इसे एनोमलस प्रॉपर्टीज़ में पढ़ रहे हैं। ओके, तो इतना था आज के लिए, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
If you found my video helpful, then please like the video and comment if you have any doubts regarding the topic, and do subscribe the channel if you really wanted to learn like this. So keep watching my videos and stay tuned with my channel. Goodbye.